Hello students, good morning. Learn24 Academy में आपका स्वागत है। देखिए स्टूडेंट्स, हम डेली बेस पे आपके लिए current affairs के टॉपिक लेकर आते हैं और ये जो टॉपिक्स, टॉपिक क्या है, ये जो current affairs है आपके लिए सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं में समान रूप से उपयोगी है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हों। हालांकि हमारा मेजर फोकस किस पे है, केंद्रीय विद्यालय संगठन, Navodaya Vidyalaya schools, Eklavya model residential schools या इसके अलावा आप टीचर्स के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये लेक्चर आपके लिए रामबाण साबित हो सकते हैं। तो आ जाइए बिना देरी करे स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। उससे पहले डिस्कस कर लेते हैं कल का क्वेश्चन। तो हमने कल ये टॉपिक डिस्कस किया था और ये जो टॉपिक है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मिड डे मील स्कीम वाला। तो यहाँ से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये हमने जाते जाते आपसे एक क्वेश्चन दिया था कि which union ministry is associated with limited liability partnership rule 2023। तो कौन सा केंद्रीय मंत्रालय सीमित देयता भागीदारी नियम 2023 से संबंधित है? तो यहाँ पर मंत्रालय का नाम पूछा गया है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, option number A, ministry of corporate affairs limited liability partnership rule 2023 से एसोसिएटेड है। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आ जाइए अब करते हैं आज का लेक्चर स्टार्ट। अब यहाँ पर आप ये सैटेलाइट देख पा रहे हैं, ये इंडिया की पहली एक ऐसी सैटेलाइट है जिसे किसी प्राइवेट कंपनी के द्वारा निर्मित किया गया है जो कि मिलिट्री पर्पस में मिलिट्री के लिए यूज़ होगी। तो इंडिया की first military grade geo spatial satellite है जिसका नाम रखा गया है टी सेट ए वन। इसको लॉन्च किया गया है प्राइवेट सेक्टर के द्वारा। तो ये एक इम्पॉर्टेंट सैटेलाइट हो जाती है जो कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के क्षेत्र में एक अहम योगदान देने वाली है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। अब देखिए ये जो सैटेलाइट है इसको लॉन्च किसने करा है, तो टाटा सन्स की एक सब्सिडरी कंपनी, एक सहायक कंपनी है जिसका नाम है एडवांस सिस्टम्स लिमिटेड। अब ये जो एडवांस सिस्टम लिमिटेड है टाटा सन्स की एक सहायक कंपनी है, इसके द्वारा इस सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है, निर्मित किया गया है। ये थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। तो इंडिया की first military grade geo spatial satellite है जिसका नाम क्या रखा गया है, टी सेट ए वन नाम रखा गया। आपसे सैटेलाइट का नाम पूछा पूछा जा सकता है, इसको इस, किसके द्वारा निर्मित किया गया है, तो इसरो के द्वारा या फिर इसको डीआरडीओ के द्वारा या फिर इसको टाटा सन्स की एक सहायक कंपनी जिसका नाम एडवांस सिस्टम्स लिमिटेड है इसके द्वारा इसको निर्मित किया गया है। तो किसके द्वारा, एडवांस सन्स की एक सहायक कंपनी है जिसका नाम एडवांस सिस्टम्स लिमिटेड है, उसके द्वारा इसको निर्मित किया गया है। तो ये थोड़ा ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, अब ये जो उपग्रह इसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया, ये सैटेलाइटोजिक के सहयोग से इसे लॉन्च किया गया है। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अब देखिए यहाँ पर ये जो सैटेलाइट है ये एक सब मीटर रिजोल्यूशन वाली है। मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ जिससे आप इसको देख पाएँ। ठीक है, ज़्यादा जूम हो गया।
ठीक है, तो ये टी सेट ए वन क्या है, एक सब मीटर रिजोल्यूशन वाली पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है। तो हम इसे बोल सकते हैं sub metre resolution earth observation satellite है। ठीक है, तो ये क्या है, ये जो टी सेट ए वन है, ये सबसे पहला पॉइंट तो ये हो जाएगा, ये अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। इसको लॉन्च कहाँ से किया गया है, कैनेडी स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया, जो कि कहाँ लोकेटेड है, Florida United States of America में लोकेटेड है। और इसको कौन से रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया गया, तो स्पेस एक्स फैल्कन नाइन रॉकेट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो कहाँ से, यूएसए से इसको लॉन्च किया गया है, टाटा सन्स के द्वारा इसको निर्मित किया गया था, टाटा सन्स की मतलब सब्सिडरी कंपनी के द्वारा इसको निर्मित किया गया है। तो ये पब्लिक प्राइवेट जो सार्वजनिक निजी भागीदारी की क्षमताओं को उजागर करते हुए उस क्षेत्र में एक क्रांतिकारी कदम के रूप में आगे बढ़ा है, जिसमें प्राइवेट एंड पब्लिक दोनों आपको देखने को मिलता है सहयोग। इस सैटेलाइट के साथ में एक 50 किलोग्राम वजनी बैंड वैगन वन भी इसके साथ लॉन्च किया गया था। और ये जो सैटेलाइट है इसको निर्मित किया गया था कर्नाटका के T A S L Vemagal facility में इसको निर्मित किया गया है। और इस सैटेलाइट का नाम तो आपको पता ही है, टी सेट ए वन है, जो कि क्या है, इसको प्लेस किया गया है लो अर्थ ऑर्बिट में, निचली कक्षा में, पृथ्वी की जो निचली कक्षा है लो अर्थ ऑर्बिट, इसमें इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा आप आ जाइए यहाँ पर, अब देखो यहाँ पर आपने नाम सुना होगा जनरल दिमित्रियोस चौपिस। ठीक है, तो जनरल दिमित्रियोस चौपिस ये आप देख सकते हैं, भारत के द्वारा इनको क्या किससे सम्मानित किया गया है, गार्ड ऑफ ऑनर से भी सम्मानित किया गया है। तो ये कहाँ से रिलेटेड है, Greece national defence general staff के प्रमुख हैं जनरल दिमित्रियोस चौपिस। सोमवार को क्या है, भारत देश में आए, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। नाम ऐसे पूछ ले दे देंगे आपको, दिमित्रियोस चौपिस कौन है, तो आपको पता होना चाहिए ग्रीस नेशनल डिफेंस के क्या है, चीफ हैं और गार्ड ऑफ ऑनर से इन्हें सम्मानित किया गया। इसके अलावा हमारे जो कोचीन शिपयार्ड है इसने एक एग्रीमेंट साइन किया गया है यूएस नेवी के साथ में। ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि बताएं ये जो यूएस नेवी के साथ में इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है, ये भारत की ऐसे तीसरी कंपनी हो जाएगी जो कि यूएस की नेवल शिप्स हैं उनको रिपेयर करने का एग्रीमेंट इसको मिला है। तो हालांकि ये देखो कम चांसेस हैं पर पूछे जा सकते हैं, इसलिए आपको पता होना चाहिए कि कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड अमेरिकी नौसेना के साथ एक मास्टर शिपयार्ड मरम्मत समझौता साइन किया गया है। तो ये एम आर एस ए आपसे पूछा जा सकता है, M R S A master shipyard repair agreement हमारे भारत के कौन से शिपयार्ड ने यूएस नेवी के साथ में एक एग्रीमेंट साइन किया गया है, तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने ये एग्रीमेंट साइन किया गया। इससे पहले Larsen and Toubro and Mazagon Dock shipyard building के द्वारा इस तरह का एग्रीमेंट यूएस नेवी के साथ में किया जा चुका है। तो ये तीसरी ऐसी कंपनी हो जाएगी जिसके जिसने क्या है शिपयार्ड हो जाएगा जिसने यूएस नेवी के साथ में एक एग्रीमेंट साइन किया गया है कि यूएस नेवी की शिप्स की ये मरम्मत कर सकें। ठीक है, अब देखो जाते जाते आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं, बताइए क्वेश्चन है Decision support system D S S recently seen in news. तो निर्णय समर्थन प्रणाली डी एस एस जिस हाल ही में समाचारों में देखा गया, किस संस्था, संस्थागत संगठन द्वारा इसको खोजा गया है? ठीक है, is discovered by which institutional organisation. तो यहाँ पर आपके सामने चार दे रखे हैं, बताइए। Indian Institute of Tropical Meteorological Meteorology I I M Pune, Indian Institute of Space Bengaluru के द्वारा, Indian Institute of Management I I M Lucknow के द्वारा, या Shah Institute of Nuclear Physics के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, डिस्कवर किया गया है। ठीक है, तो आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिखना है। अगर आपको वीडियो पर लेक्चर पसंद आता है तो लेक्चर को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी कोई क्वेरीज है, कोई सजेशन है तो उसके बारे में आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो फिर स्टूडेंट मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय। आप सब लोग खुश रहें, अपना ध्यान रखें।